हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि CTET का आंसर की रिलीज कर दिया गया है। अब आपने यह न्यूज़ सुनी और दौड़ने लगोगे और वेबसाइट खोलने लगोगे। तो देखिए, मैं सबसे पहले आपको वेबसाइट ही दिखा देता हूं और बिल्कुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन है। C TET dot N I C dot in पर आप आओगे तो notification में जब नीचे जाओगे ना, देखिए यहाँ से आपको दिखेगा, ये देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ना, display challenge for answer key CTET December 2021। देखिए दिसंबर से यह स्टार्ट हुआ था जो कि जनवरी तक चला था इसका एग्ज़ाम। तो आंसर की को रिलीज कर दिया गया है और कैसे आप चेक करोगे स्टेप बाय स्टेप समझ लो चीज़ों को, तब जाके आप जो है कुछ काम करना। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, घंटी वंटी का बटन नहीं दबाया है तो दबा दो, notification भी ऑन कर लो और नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा आपको, वहां से आप हमारे साथ जुड़ सकते हो। अब देखिए, जिनको आंसर की देखने में दिक्कत आ रही है वो यहाँ से ईमेल आईडी मेरी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पर मेल कर लीजिए। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. वहाँ पर भी आप जो भी आपका डाउट हो, सवाल हो, जेन्युइन कंसर्न हो, आप पूछ सकते हो। तो देखिए ऑफिशियल वेबसाइट पे जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे ना, तो इसको क्लिक करने के बाद आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। जी हाँ, यहाँ से देखिए, और इसके जब आप नीचे, जब सबसे नीचे आ जाओगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा CLICK HERE TO DISPLAY CHALLENGE OF ANSWER KEY। तो इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे ना तो आपके सामने एक नई वेबसाइट खुलेगी। देखिए यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर नहीं याद है तो आप मोबाइल नंबर से देख सकते हो। यहाँ पे मोबाइल आपको जो रोल नंबर डालना है और डेट ऑफ बर्थ को डालना है मंथ के अकॉर्डिंग, यानी कि अगर सपोज कर लो आपकी डेट ऑफ बर्थ 1 जनवरी 2022 है तो आप यहाँ पे ऐसे डालोगे। यहाँ पे ईयर ईयर मंथ मंथ और ईयर में ना 2022 आपको ऐसे डालना है, याद रखिएगा, ऐसे आपको डाल देना है। तो यहाँ से आप जो है सारी चीज़ों को समझ पाओगे, जान पाओगे। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है। बाय the way, अभी जब आप ये सब सारी चीज़ों को करके लॉगिन करोगे ना तो ये आपको बताएगा इनवैलिड। तो इनवैलिड क्यों बताएगा ये? क्योंकि थोड़ी सी वेबसाइट में प्रॉब्लम है, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, आपका आंसर की आपको मिलेगा। थोड़ा सा पेशेंस रखकर आपको काम को देखना है, थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, चीज़ें ठीक हो जाएगी वेबसाइट पे। तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए, थैंक यू सो मच।